हेलो दोस्तों, Steno Helppp में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं SSC skill special series का तीसवां डिक्टेशन। अगर आपने इससे पहले के डिक्टेशन नहीं लिखे हैं तो प्लीज़ इससे पहले के डिक्टेशन ज़रूर लिख लीजिए, जो आपके स्किल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। और Steno Helppp ये दावे के साथ कह सकता है कि आज की डेट में कोई भी यूट्यूब स्टेनो चैनल आपको daily SSC skill special series नहीं दे रहा है। हम आपको यह प्रोवाइड करा रहे हैं। हम आपकी परीक्षा को उत्तीर्ण कराने के लिए दिन रात तत्पर हैं। आप हमारी टाइमलाइन देख सकते हैं। हम आपको सुबह स्पेशल स्किल एक्यूरेसी दे रहे हैं। आपको इवनिंग के टाइम तक हम आपको SSC skill special series provide करा दे रहे हैं और रात में आपके शब्द चिन्हों को रिवाइज करने के लिए शब्द चिन्ह स्पेशल सीरीज़ भी दे रहे हैं, जो आप सभी SSC के लिए, चाहे वह SSC हो या कोई स्टेट बोर्ड हो, सबके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। मैं आशा करता हूँ कि आप अन्य लोगों तक इस चैनल को ज़रूर पहुँचाएंगे ताकि अधिक से अधिक लोगों को इसका लाभ पहुँच सके और आपके द्वारा किए गए इन छोटे प्रयासों से हमें भी काफ़ी फ़ायदा होगा। हमारी भी इस मुहिम को हम अन्य लोगों तक पहुंचा पाएंगे। चलिए इसी आशा के साथ हम स्टार्ट करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन, जो होगा ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। अध्यक्ष महोदय, मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आपने मुझे इस अवसर पर सदन में बोलने का अवसर दिया है। यह जो प्रस्ताव सदस्य महोदय ने यहाँ सदन में प्रस्तुत किया है, उस पर दोनों तरफ से लोगों ने अपने अपने विचार प्रकट किए हैं। मुझे बहुत खुशी है कि आज दोनों तरफ के लोगों ने एक ही आवाज़ में इस प्रस्ताव का समर्थन किया है। शायद यह पहला अवसर है जब इस प्रस्ताव पर सभी सदस्यों ने अपनी सहमति प्रकट की है। मुझे इस बात का डर भी है कि यह जो प्रस्ताव है उसे अभी मंत्री महोदय द्वारा स्वीकार कर लिया जाएगा और उसके बाद देश के किसानों को उनके अनाज का उचित मूल्य भी उनको दे दिया जाएगा।
कुछ दिनों के बाद हम में से कई सदस्य आपत्ति करेंगे कि अनाज के भाव बढ़ गए हैं और देश की आम जनता परेशान है, इसलिए कीमतों को कम किया जाना चाहिए। ऐसी अवस्था में मेरी समझ में यह नहीं आता है कि यह सदन किसानों को उनके अनाज का उचित मूल्य दिलाने में सहायता करेगा या देश की आम जनता को सस्ता अनाज दिला सकेगा। मैं समझता हूँ कि दोनों बातों को एक साथ करना बड़ा कठिन हो जाएगा। अध्यक्ष महोदय, यह हमारे देश का सौभाग्य है कि यहाँ पर खेती में काम करने वालों की संख्या बहुत अधिक है। अभी कुछ समय पहले हमारे योजना मंत्री ने बताया है कि देश में बेरोजगारों की संख्या बहुत बढ़ रही है, जिन्हें हम खेती के काम में लगा सकते हैं। हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे बेरोजगार लोग खेती के काम को छोड़कर शहरों की तरफ आना शुरू कर दें। मंत्री महोदय का कहने का अर्थ यह है कि हमें खेती में काम करने वाले किसानों को अधिक से अधिक सुविधाएँ देनी होंगी, जिससे वे अच्छी तरह से अपने परिवार का पालन कर सकें और अपने बच्चों को भी पढ़ा सकें। एक समय था जब इस देश का किसान ऋण में पैदा होता था, ऋण में बड़ा होता था और ऋण में ही मर जाता था। आज वह स्थिति नहीं रही। इसी तरह से यदि हमारे सरकार किसानों की भलाई के लिए कार्य करती रही तो किसानों को भी पूरा विश्वास हो जाएगा कि सरकार उनका हित चाहती है और उन्हें पूरा सहयोग देकर खेती की पैदावार को बढ़ाना चाहती है।
महोदय, आज हर छोटी बड़ी परियोजना जो कि देश हित में, देश के विकास हेतु आरंभ हो चुकी है या आरंभ होने जा रही है, पर्यावरण की दृष्टि से आलोचनाओं के घेरे में है। पश्चिमी देश जो आज विकसित राष्ट्रों की श्रेणी में आते हैं, उन देशों में अठारहवीं व उन्नीसवीं शताब्दी में जब औद्योगिक क्रांति आ रही थी, बात बात में यदि पर्यावरण प्रदूषण का विषय छेड़ा जाता रहता तो क्या आज वे देश इतने विकसित होते? शायद नहीं। आज जब वे विकसित हैं, धन धान्य से परिपूर्ण हैं, जो जीवन की अन्य विधाओं की ओर भी ध्यान दे रहे हैं। स्वच्छतम पर्यावरण भी उन्हीं देशों का नारा अधिक है। विदेशों में हर घर में तीन चार कारों का होना आम बात है। औद्योगिक क्रांति के कारण विकसित अत्यधिक उद्योगों से पर्यावरण प्रदूषण एवं अधिक वाहनों द्वारा दिए गए वायु प्रदूषण तो असंभवभावी था। भारत जैसे देश में सत्तर प्रतिशत जनता अब भी गरीबी की रेखा के नीचे है और दो जून की रोटी के लिए विवश है। कई लाख लोग यहाँ के उद्योगों में कार्यरत हैं और आगे विकसित हो सकने वाले उद्योग अन्य कई करोड़ लोगों को रोज़गार दिला सकते हैं। यदि ऐसे उद्योग पर्यावरण के नाम पर बंद किए जाएँ या विकसित नहीं होने दिए जाएँ तो उद्योगों पर आश्रित करोड़ों लोगों को मौत के मुँह में ढकेलने जैसा कृत्य होगा।
हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू युगदृष्टा थे। जब उन्होंने देश की बागडोर अपने हाथ में ली थी तो देश की आर्थिक स्थिति जर्जर थी। देश के द्रुत गति से विकास के लिए उनकी कुछ अपनी योजनाएँ थी, जिनको साकार करने के लिए वे दिन रात लगे रहे। आराम हराम है का नारा भी उन्होंने ही दिया। उनके नेतृत्व में देश तीव्रता से आर्थिक प्रगति की ओर अग्रसर हुआ। बड़े बड़े उद्योगों की स्थापना हुई। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के लिए अनेकानेक परियोजनाएँ बनी एवं कार्यान्वित की गई। लाखों की संख्या में देश की गरीब जनता को रोज़गार मिला। यदि उस समय पर्यावरण का रोना रोया जाता तो शायद ही इतने अधिक उद्योग स्थापित हो पाते, शायद ही इतनी परियोजनाएँ शुरू की जाती। उनको योजनाबद्ध तरीकों से तैयार किया गया और वे ही कार्यान्वित हुई और वे ही पूर्ण होकर संतोषजनक स्थिति में कार्य कर रही हैं। खनिज उत्पादन, विद्युत उत्पादन आदि में भी देश आत्मनिर्भरता की ओर अग्रसर है। स्टॉप। दोस्तों, ये था अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन। अब हम बोलेंगे सौ शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन। अगर आपने डिक्टेशन लिखा है तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जरूर कीजिए। इसकी पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सौ शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन grade C के लिए ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी, स्टार्ट। महोदय, आज हर छोटी बड़ी परियोजनाएँ जो कि देश हित में देश के विकास हेतु आरंभ हो चुकी हैं या आरंभ होने जा रही हैं, पर्यावरण की दृष्टि से आलोचनाओं के घेरे में हैं। पश्चिमी देश जो आज विकसित राष्ट्रों की श्रेणी में आते हैं, उन देशों में अठारहवीं व उन्नीसवीं शताब्दी में जब औद्योगिक क्रांति आ रही थी, बात बात में यदि पर्यावरण प्रदूषण का विषय छेड़ा जाता रहता तो क्या आज वे देश इतने विकसित होते? शायद नहीं। आज जब वे विकसित हैं, धन धान्य से परिपूर्ण हैं, तो जीवन की अन्य विधाओं की ओर भी ध्यान दे रहे हैं। स्वच्छतम पर्यावरण भी उन्हीं देशों का नारा अधिक है। विदेशों में हर घर में तीन चार कार का होना आम बात है। औद्योगिक क्रांति के कारण विकसित अत्यधिक उद्योगों से पर्यावरण प्रदूषण एवं अधिक वाहनों द्वारा भी वहाँ पर्यावरण प्रदूषण तो अवश्यंभावी था। भारत जैसे देश में सत्तर प्रतिशत जनसंख्या अब भी गरीबी की रेखा के नीचे है और दो जून की रोटी के लिए विवश है। कई लाख लोग यहाँ के उद्योगों में कार्यरत हैं और आगे विकसित हो सकने वाले उद्योग अन्य कई करोड़ लोगों को रोज़गार दिला सकते हैं। यदि ऐसे उद्योग पर्यावरण के नाम पर बंद कर दिए जाएँ या विकसित नहीं होने दिए जाएँ तो उद्योगों पर आश्रित करोड़ों लोगों को मौत के मुँह में ढकेलने जैसा कृत्य होगा। हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू युगदृष्टा थे। जब उन्होंने देश की बागडोर अपने हाथ में ली थी तो देश की आर्थिक स्थिति जर्जर थी। देश के द्रुत गति से विकास करने के लिए उनकी कुछ अपनी योजनाएँ थी, जिनको साकार करने के लिए वे दिन रात लगे रहे। आराम हराम है का नारा भी उन्होंने ही दिया।
उनके नेतृत्व में देश तीव्रता से आर्थिक प्रगति की ओर अग्रसर हुआ। बड़े बड़े उद्योगों की स्थापना हुई। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के लिए अनेकानेक परियोजनाएँ बनी एवं कार्यान्वित की गई। लाखों की संख्या में देश की गरीब जनता को रोज़गार मिला। यदि उस समय पर्यावरण का रोना रोया जाता तो शायद ही इतने अधिक उद्योग स्थापित हो पाते, शायद ही इतनी परियोजनाएँ शुरू हो जाती। उनको योजनाबद्ध तरीके से तैयार किया गया और वे ही कार्यान्वित हुई और वे ही पूर्ण होकर संतोषजनक स्थिति में कार्य कर रही हैं। खनिज उत्पादन, विद्युत उत्पादन आदि में भी देश आत्मनिर्भरता की ओर अग्रसर है। महोदय, आज निर्माणाधीन कई बड़ी परियोजनाएँ भी नेहरू जी के समय में संस्तुत स्वीकृत हो चुकी थी। आज ऐसी अधिकांश परियोजनाएँ सिर्फ़ इसलिए खटाई में पड़ी है कि पर्यावरण का रोना रोया जा रहा है। इन बहुउद्देशीय परियोजनाओं के लंबित हो जाने से देश की कितनी हानि उठानी पड़ रही है, देश के जन जन का कितना पैसा व्यय हो रहा है और व्यय हो चुका है, इसका अनुमान लगाकर मन उद्वेलित हो उठता है। इन परियोजनाओं के शुरू होने पर जो लाभ जनता को मिलते उनसे उसे वंचित किया जा रहा है। बड़े उद्योग जो देश के विकास के लिए आवश्यक हैं, उनको बढ़ावा दिया जाना चाहिए। पर्यावरण के नाम पर इस प्रकार की परियोजनाएँ, उद्योगों को रोकना देश के विकास के साथ खिलवाड़ करने जैसा है। उद्योगों द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए अनेक प्रौद्योगिकियाँ विकसित हुई हैं, जो किसी भी उद्योग की प्रदूषण समिति के सक्षम। ऐसी भी बात नहीं कि पर्यावरण पर ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए, अवश्य दिया जाना चाहिए, लेकिन देश के विकास में सहायक परियोजनाओं को सिर्फ़ पर्यावरण के नाम पर रोकना देश हित में नहीं है। आज पर्यावरण को स्वच्छ रखने वाले उद्योगों की ओर बढ़ावा देने के लिए अधिक।
ध्यान दिया जाना चाहिए। ये उद्योग शताब्दियों से हमारे देशवासियों के आय के मुख्य साधन रहे हैं। प्राकृतिक संसाधनों का असीमित एवं अविवेकपूर्ण दोहन भी उचित नहीं है। यद्यपि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग मानव सभ्यता एवं जीवन का मुख्य अंग है, लेकिन प्राकृतिक संसाधनों की सीमित एवं नियमित दोहन ही अंततः देश के विकास में सहायक रहेगा। अब कुछ विचार अपूर्ण परियोजनाओं के विषय में भी। योजना स्वीकृत हुई सन 1990 में, सन 2000 में कार्य प्रारंभ हुआ। जब तक कई अरब रुपए व्यय हो चुके हैं। इसके पश्चात भी पर्यावरण के नाम पर
कई बार निर्माण कार्य में बाधा पहुंचाई गई, अतः हर बार निर्माण कार्य रोक देना पड़ा और निर्माण से संबद्ध अधिकारियों की भी बन आई है। वे अब कोई आश्वासन नहीं देते कि बाँध निर्माण कार्य कब तक पूरा हो जाएगा। अब इस प्रकार देश को दोहरा नुकसान उठाना पड़ रहा है। विदेशी बैंकों से करोड़ों रुपए का ऋण इस बाँध निर्माण हेतु प्राप्त किया गया। इस ऋण का ब्याज इस देश की जनता की गाढ़ी कमाई से दिया गया है और ऋण का सदुपयोग आशा अनुरूप नहीं हो रहा है। महोदय, उत्पादकता या कार्यकुशलता को यदि बढ़ाना हो तो कुछ बातें आवश्यक हैं, जैसे कि जब भी पदार्थ प्रकृति से निकाले जाएँ तो ऐसी तकनीक और विधि का प्रयोग किया जाए कि केवल उचित पदार्थ ही निकले और यदि अवांछित पदार्थ भी साथ में निकले तो उनकी मात्रा कम से कम हो। साथ ही साथ ऐसा करने में काम करने वाले संसाधनों जैसे ऊर्जा, मानव शक्ति, पानी, उपकरण इत्यादि की खपत भी कम से कम हो। यह भी ध्यान रखने योग्य बात है कि पदार्थ का स्राव इस प्रकार से और ऐसे स्थानों से हो कि स्थानीय पर्यावरण पर कम से कम असर हो। आवश्यकता इस बात की है कि नए उपकरण व प्रणालियाँ विकसित की जाएँ जो उपरोक्त सभी अर्थों में अधिक उत्पादक तथा पर्यावरण संगत हों।
जैसा कि पहले कहा गया है कि उत्पादन क्रियाओं में काम आने वाले पदार्थों का अपव्यय अपरिहार्य है। यह केवल तीन तत्वों पर निर्भर करता है। पहला यह कि किस वस्तु का उत्पादन किया जा रहा है, दूसरा उसके उत्पादन के लिए कैसी उत्पादन तकनीक को अपनाया गया है, अंतिम व तीसरी बात यह है कि इस तकनीक को कितनी कार्यकुशलता से काम में लाया जा सकता है। स्टॉप।
दोस्तों, ये हमने बोला सौ शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन। अगर आपने लिखा है तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, उसकी लिंक हमने आपको नीचे प्रोवाइड करा रखी है। अगर आपको हमारे डिक्टेशंस अच्छे लग रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारे नई वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thank you so much. इसी तरह हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you.
Please like, subscribe and share our channel Stenohelppp and don't forget to press the bell icon. Ching ching.